नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? राम राम। होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं आप सबको। अगले वर्ष जब आप पुनः होली बनाएंगे तो हमारी प्रभु से ऐसी कामना है कि आप सब आरएस अधिकारी बन जाए या ऐसे आईएएस में सिलेक्शन हो जाए या कोई ना कोई आपको सरकारी नौकरी मिल जाए जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं। देखिए, कल अपन ने इकोनॉमिक सर्वे का सारांश का पार्ट टू कराया था। सारांश पार्ट वन और पार्ट टू में मैंने <clears throat> आपको दो स्टोरी बताई थी छोटी छोटी सी, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट वाली, कि जब मैं अभी दौसा गया था दो दिन पहले, तो दौसा में बाहर उतरती मैंने एक बोर्ड देखा जिस पर लिखा होता डोठा वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत हमारे यहाँ स्टेशन पर भी मिलता है। मैंने आपको भूसा खेड़ली का एग्जाम्पल दिया था। खेड़ली स्टेशन पर उतरते ही वहाँ पर भी रेलवे का एक काउंटर बना हुआ है जहाँ पे भुसावर के अचार और अन्य चीज़ें मिलती हैं। तो रात को ही मेरे पास अपनी एक विद्यार्थी है, उसका मैसेज आ गया था कि सर ये वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट कौन कौन से हैं उसके बारे में थोड़ा सा बता दो। देखो, मैं राजस्थान पर्सपेक्टिव पे आपको वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के सभी प्रोडक्ट के बता देता हूँ। जैसे राजस्थान के तैंतीस के तैंतीस ज़िलों में हमने फिक्स कर दिया कि साहब इस ज़िले में ये odop है, है ना, इसको अपन को प्रमोट करना है, एक्सपोर्ट प्रमोशन करना है। चलिए एक बार थोड़ा सा आपको इसका ओवरव्यू दे दूँ, फिर अपन एक्सरसाइज करेंगे इसकी कि वन डिस्ट्रिक्ट वन जो प्रोडक्ट हैं इसको भी हम एक बार करके देख लेंगे। इसका एक बार ब्रीफ और देख लेते हैं स्टार्ट करने से पहले। odop जो है अपना ये वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है, <clears throat> ये अपने केंद्र सरकार का एक मंत्रालय है। कौन सा? वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। ये जो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय है, इसके अंतर्गत एक विभाग काम करता है, उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग। क्या? उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग। बेसिकली ये जो लिस्ट है ये यहीं पर जाके अप्रूव होके आती है, सेंट्रल गवर्नमेंट से ही होती है, इसका ध्यान रखना। हाँ, अपन ने भी क्या की थी, राजस्थान तो फर्स्ट स्टेट था जिसने नीति आयोग को सबसे पहले लिस्ट भेजी थी कि साहब ये हमारी लिस्ट है तैंतीस जिलों की, आप इसको करो। इसमें एक बात का ध्यान रखना, ये जो मैं आपसे भी ये जो आपसे जिन डिस्ट्रिक्ट्स के वन प्रोडक्ट को डिस्कस करूंगा, इसके बाद एक लिस्ट और है जो अपने एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड और है। हमने एग्रीकल्चर सेक्टर को भी प्रमोशन करने के लिए हर जिले का एक एग्रीकल्चर उत्पाद उस पर अपन ने जोड़ा है। वो लिस्ट लिस्ट अपन को कहाँ से मिलती है? मॉफ्सी से, ministry of food processing industry से मिलती है। क्लियर? तो उसको अपन बाद में देखेंगे मॉस्पी को। पहले हम एक बार ये जो अपने उद्योग मंत्रालय की जो लिस्ट है इसको देख लेते हैं। सामान्यतः सब जगह मैंने देखा है कि जो लिस्ट है वो जो एग्रीकल्चर के उत्पाद है वह लिस्ट मिलती है ना, तो एक बार एग्जामिनर के ध्यान में ये भी होगा, इस पर भी प्रश्न आने की उम्मीद है। इसके बाद एक छोटा सा और सेशन ले लेंगे, अभी तो फिर होली बनाने जाएंगे हम, लेकिन जैसे ही आएंगे शाम को या अगले दिन एक वो हाथों हाथ एग्रीकल्चर वाली भी लिस्ट अपन डिस्कस कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये एक्सरसाइज कर लेते हैं। और राजस्थान की जो एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल की जो साइट है, एक बार वो साइट अपन देख लेते हैं। आइए, हाँ चलिए एक बार बस ए बी सी डी वाली जो अपने नाम है इनको देख लेते हैं डिस्ट्रिक्ट में, फिर हम इसको मैप पर भी उतार लेंगे। बोले होली के दिन, अरे उसके तीन मैसेज आ गए गुड़िया के, बोला कि sir ji one district one product. मैंने कहा आज तो मौज कर लो। हाँ, और मैं तो अभी अपने मित्रों के साथ बाहर जा रहा था होली का आनंद लेने, तो मैंने सोचा चलो पाँच दस मिनट में आपके साथ इस बहाने चर्चा भी हो जाएगी, मन को भी संतोष हो जाएगी कि आज हमने आपको एक छोटा सा वीडियो भी दे दिया। A B C D alphabetically district के नेम है। अजमेर में ग्रेनाइट है, अलवर में ऑटोमोबाइल है, बांसवाड़ा में सिंथेटिक यान है, बारां में सोयाबीन है। ये सारे अभी अपन देख लेंगे, ठीक है ना। कुछ जिलों में दो प्रोडक्ट भी हैं, कुछ जिलों में दो प्रोडक्ट भी हैं। कहाँ पर लिस्ट आपको ये मिलेगी? ये आपको राजस्थान एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल की जो अपनी साइट है, export Rajasthan export promotion council, इसमें आप जाना, इसमें एक्स, राजस्थान एक्सपोर्ट करके एक टैब दे रखा है, इस टैब में आप जाएंगे तो आपको वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की आपको पूरी की पूरी लिस्ट मिल जाएगी। क्लियर है? पूरे तैंतीस जिलों की है। अब इसमें दो बातें ध्यान रखनी है कि दो प्रोडक्ट भी बता रखे हैं इसमें, एक प्रोडक्ट वन और एक प्रोडक्ट टू। क्लियर है? हम इसकी एक छोटा सा अभ्यास कर लेते हैं, जिससे क्या रहेगा कि आपको भी मेरे साथ बात करते करते ये चीज़ें ध्यान में आ जाएंगी। अल्फ़ाबेटिकली चलेंगे, अजमेर से चलते हैं। अजमेर में बात करते हैं तो अजमेर में कौन कौन सी है मित्र? अजमेर कौन सा कलर ले लें? पीला ले लेते हैं। कहाँ है साहब हमारा अजमेर? ये मैं अजमेर में आ गया, ठीक है। अजमेर में मैंने बोला ग्रेनाइट और मार्बल। हमने कौन सा प्रोडक्ट यहाँ पर फिक्स किया है? हमने यहाँ पे ग्रेनाइट और मार्बल हमने फिक्स किया है। क्लियर है? अलवर, ये देखो साहब अपना अलवर आ गया। यहाँ पर ऑटोमोबाइल, ए से अलवर और ए से ऑटोमोबाइल पार्ट्स अपन ने यहाँ पर तय कर रखे हैं। क्लियर? अब ए से अलवर हो गया, ए से अजमेर हो गया और ए से कोई नाम नहीं है। अब आ जाओ बांसवाड़ा। देखो अपने गाड़ियों के जो नंबर होते हैं ना, आर जे चौदह, आर जे सोलह, आर जे तेईस, वो भी सामान्यतः अल्फाबेटिकली इसी जिलों के माध्यम से अपने ट्रांसपोर्ट के नंबर आते हैं आर टी ओ वाले। चलिए ए से अलवर हो गया, अब बी से बांसवाड़ा। बांसवाड़ा किधर है साहब अपना? ये अपना प्यारा बांसवाड़ा रहा। बांसवाड़ा में कौन सा है? सिंथेटिक यार्न। बांसवाड़ा में कौन सा है? वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के अंतर्गत सिंथेटिक यार्न है। क्लियर है? अच्छा, अब बांसवाड़ा के बाद कौन सा देख लें अपन? अपना बचेगा बारह और उसके बाद बाड़मेर, भरतपुर और भीलवाड़ा और बीकानेर। ठीक है, बारह में कौन सा है? बारह में सोयाबीन की फसल बहुत जोरदार होती है, तो बारह में सोयाबीन। बारह में कौन सा है मित्र? सोयाबीन। बारह के बाद बाड़मेर, पेट खराब रहता हो तो बाड़मेर की ईसा बगोल की भुस्सी खा लो, ठीक है।
ईसा भगोल, ईसा भगोल की गुस्सी खा लो, कहाँ पर? बाड़मेर में। भरतपुर, भरतपुर का शहद बड़ा फेमस है, भरतपुर का शहद। क्लियर है। अब चलते हैं भीलवाड़ा। भीलवाड़ा टेक्सटाइल सिटी आप सब जानते हैं, तो रेडीमेड गारमेंट और डेनिम, रेडीमेड गारमेंट में भी कौन सा? डेनिम, ध्यान रखना। ये हो गया अपना प्यारा भीलवाड़ा, रेडीमेड गारमेंट। और रेडीमेड गारमेंट में भी कौन सा है मित्र? डेनिम। रेडीमेड गारमेंट में भी डेनिम। आगे बढ़े, भीलवाड़ा के बाद देख लेते हैं बीकानेर। बीकानेर में आपको ध्यान है सेरेमिक इंडस्ट्री के लिए बड़ा आ, स्कोप है यहाँ पे। गुजरात में हम सारा रॉ मटेरियल बीकानेर से लेके जाते हैं सेरेमिक इंडस्ट्रीज का, जितनी भी टाइल्स आती हैं ये सब, लेकिन बीकानेर में हमारी इंडस्ट्रीज नहीं है। हाँ, विडम्बना देखो आप, जहाँ पर रॉ मटेरियल है वहाँ पर इंडस्ट्री डेवलप नहीं है, लेकिन गुजरात में एक मोरबी करके जगह है, वहाँ पर पूरे भारत को सप्लाई कर रहे हैं और रॉ मटेरियल अपने राजस्थान से जाता है। बीकानेर सेरेमिक्स, बीकानेर में के लिए कौन सा है मित्र? सेरेमिक्स, ध्यान रखना। और ये किस सेक्शन में आएगा सेरेमिक्स? ग्रेनाइट एंड मार्बल के अंतर्गत। इसमें ग्रेनाइट और मार्बल के अंतर्गत बीकानेर में सेरेमिक है। बूंदी, बूंदी में अपने चावल खूब होते हैं साहब, तो ये बूंदी में हो गया राइस, बूंदी में हो गया राइस। और क्या हो गया साहब बूंदी के बाद? अब आ जाओ अपने चित्तौड़गढ़, ठीक है। चित्तौड़गढ़ की बात करते हैं, चित्तौड़गढ़ में भी अपने ग्रेनाइट और मार्बल, ये अपना आ गया साहब चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़ हो गया ग्रेनाइट और मार्बल के अंतर्गत हमने इसको डाल रखा है। One district one product, Chittorgarh में ग्रेनाइट एंड मार्बल, क्लियर है। चित्तौड़गढ़ के बाद चूरू, हाँ चूरू में काष्ठ कला के बारे में हमने पढ़ा था, हाँ तो चूरू में वुड प्रोडक्ट, चूरू चूरू चूरू, चूरू में, चूरू में वुड प्रोडक्ट कौन सा है मित्र? चूरू में वुड प्रोडक्ट। चूरू के बाद चलें, चूरू के बाद दौसा, जिसका मैं आपको कल एग्जाम्पल दे रहा था, दौसा। दौसा में दोस्तों दरिया, कारपेट, दौसा में कारपेट, क्लियर है। ये सब हम एक्सपोर्ट प्रमोशन के हिसाब से अपन ने ये एक एक डिस्ट्रिक्ट में एक एक प्रोडक्ट फाइनलाइज किया है।
दौसा के बाद कहाँ चलें? दौसा हो गया, दौसा के बाद चलते हैं धौलपुर। धौलपुर का घी, और धौलपुर में स्किम्ड मिल्क बेसिकली है ना। धौलपुर में अपना कौन सा आ जाएगा? मिल्क पाउडर, वो भी स्किम्ड। तो धौलपुर अपना इधर आ जाओ साहब, शहद के नीचे हमने लिख दिया धौलपुर स्किम्ड मिल हो गया। धौलपुर क्या हो गया मित्र? स्किम्ड मिल हो गया। डी से धौलपुर और डी से कौन से हो जाएंगे अपने? डूंगरपुर, है ना। डूंगरपुर भी ग्रेनाइट और मार्बल के अंतर्गत कौन सा? स्लैब्स एंड टाइल, पट्टिया वट्टिया, ठीक है ना। डूंगरपुर में ग्रेनाइट और मार्बल के अंतर्गत कौन सा है? स्लैब्स एंड टाइल्स। कौन सा है मित्र? स्लैब्स एंड टाइल, ग्रेनाइट के अंतर्गत स्लैब्स एंड टाइल्स, ठीक है। डूंगरपुर के बाद Hanumangarh, D A B C D E F G H, H से आ गया हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ में आपको ग्वार गम, आप कहते हैं ग्वार की फसल, ग्वार गम, ग्वार गम की फसल। और हनुमानगढ़ के बाद चलते हैं अब अपने जयपुर। जयपुर में अपने आ जाओ ब्लू पॉटरी, ये दूसरे कलर से ले लेता हूं इसमें, ये जयपुर। जयपुर में मित्र कौन सा हो गया? ब्लू पॉटरी हो गया। इस पे और कौन सा कलर बढ़िया चल सकता है? हाँ ये भी तो अच्छा चलेगा, ठीक है। जयपुर में कौन सा हो गया? ब्लू पॉटरी हो गया। जयपुर के बाद आ जाओ जैसलमेर। जैसलमेर में आप सब जानते ही हो कौन सा? येलो स्टोन, पीला मार्बल और पीला पत्थर। क्या? येलो स्टोन, पीला पत्थर, येलो स्टोन, ठीक है। येलो मार्बल स्लैब बोल लीजिए, येलो स्टोन बोल लीजिए, ठीक है। ये अपना कहाँ हो जाएगा मित्र? ये हो जाएगा अपना जैसलमेर में, ठीक है। जैसलमेर में मैं सोचता हूँ इसको येलो मार्बल और स्लैश में लिख देना, स्टोन और मार्बल। येलो मार्बल अपना हो गया जैसलमेर। जे से जैसलमेर हो गया, जे से जयपुर, जे से जैसलमेर। और उसके बाद अपन आगे बढ़ते हैं आ, जालोर, ठीक है। जालोर में आ जाओ स्पाइसेस, जालोर में स्पाइसेस है।
जालोर में स्पाइसेस। क्लियर है? जालोर में कौन सा हो गया मित्र? स्पाइसेस हो गया। जालोर के बाद अपन चलें झालावाड़। देखो दो प्रोडक्ट है ना, इसके बाद एक मैं छोटी सी सूची बना दूंगा, उसको विशेष रूप से ध्यान रखना। सेकंड प्रोडक्ट कौन सा है उसके बारे में विशेष रूप से ध्यान रखना, ठीक है। जैसे जालोर हो गया, जालोर के बाद अपन कहाँ चलें साहब? झालावाड़, ठीक है। और झालावाड़ के संतरे तो फेमस है ही, झालावाड़ के संतरे, झालावाड़ के संतरे। और झालावाड़ के बाद कहाँ चलें? झालावाड़ के बाद चलते हैं अपन अब झुंझुनू, ठीक है ना, झुंझुनू, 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 झुंझुनू के लिए जगह निकालूं, ये निकाल दी। झुंझुनू में भी स्टोन प्रोडक्ट कौन सा है मित्र? झुंझुनू में स्टोन प्रोडक्ट। क्लियर है? झुंझुनू में स्टोन प्रोडक्ट। देखो झुंझुनू में प्रोडक्ट दूसरा भी है, वो भी लिस्ट अपन अभी देख लेंगे। क्लियर? झुंझुनू में स्टोन प्रोडक्ट। अब जोधपुर में आ जाओ, जोधपुर तो फेमस है ही भैया हैंडीक्राफ्ट के लिए। ये लो जोधपुर में आ गए <clears throat> हैंडीक्राफ्ट, जोधपुर में हैंडीक्राफ्ट, ठीक है। अब एक बात का ध्यान रखना, जोधपुर में जो हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट है ना, इसमें भी इन्होंने स्पेसिफिकेशन कर रखा है, किसका? फर्नीचर से रिलेटेड। कौन सा मित्र? फर्नीचर से रिलेटेड। ये एक्सरसाइज आप मेरे साथ कर लोगे ना तो एक प्रश्न आपका पक्का हो जाएगा। जोधपुर में फर्नीचर हो गया, आगे बढ़े। जोधपुर के बाद A B C D E F G H I J K, K से करौली। हाँ, करौली में क्या मिलता है साहब? करौली में भी भाटा मिलता है, और भाटा भी कौन सा है? सैंडस्टोन। करौली में सैंडस्टोन मिलता है। <clears throat> करौली के लिए रास्ता कहाँ से निकालूं? ये लो, करौली के लिए ये रास्ता निकाल दिया। करौली का मेरा मित्र, मेरा जो घनिष्ठ मित्र है वो करौली में जिला सपोटरा ग्राम सलेमपुर का है। जो तीन चार आपके जो अभिन्न मित्र होते हैं ना, अभिष्ट मित्र, उनमें से हमारा एक मित्र करौली में सलेमपुर सपोटरा का है। क्लियर? करौली के सैंडस्टोन, करौली के सैंडस्टोन। क्लियर है? आगे बढ़े। के से करौली हो गया। कोटा, कोटा, कोटा में क्या है? कोटा डोरिया, एम्ब्रॉयडरी फैब्रिक, इसमें फिक्स कर रखा है। कौन सा वो सेगमेंट है? एम्ब्रॉयडरी फैब्रिक में कोटा डोरिया। कोटा के लिए और जगह निकालते हैं, ये कोटा के लिए रास्ता निकाल दिया यहाँ पे।
एम्ब्रॉयडरी, एम्ब्रॉयडरी फैब्रिक, और ये एम्ब्रॉयडरी फैब्रिक वाला कौन सा है? कोटा डोरिया, कोटा डोरिया, कोटा डोरिया, ठीक है, आई जे के कोटा डोरिया, ठीक है, I J K L M N, N से हो गया नागौर। नागौर का देख लेते हैं, हाँ नागौर में भी मकराना, अरे वाह नागौर का तो मकराना फेमस है ही, ये लो साहब नागौर का मकराना मार्बल, इसको तो अपन ने जीआई टैग भी दे रखा है, नागौर का Makrana marble. I J K L M N O P. Pali, Pali में मेहंदी, पाली में मित्र मेहंदी, पाली की मेहंदी फेमस है odop में। अच्छा अब पाली के बाद कौन सा ले लें? प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ का क्या फेमस है? प्रतापगढ़ में देखो, प्रतापगढ़ इंपॉर्टेंट भी है, क्यों है? क्योंकि बारा, कोटा, झालावाड़ में लहसुन बहुत होता है, हाँ, लेकिन अपन ने लहसुन किसको दे रखा है यहाँ पे? प्रतापगढ़ को दे रखा है। किसको दे रखा है मित्र? प्रतापगढ़ को, गार्लिक को दे रखा है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, तारा लगा देता हूँ, प्रतापगढ़ में गार्लिक, प्रतापगढ़ में गार्लिक। पी पे हो गए, आगे बढ़े, 26 हो गए अपने ना। राजसमंद है 27, राजसमंद है 27, और राजसमंद में टेराकोटा, राजसमंद में मित्र टेराकोटा, ये पाली के ऊपर से लेके आया मैं, और ये अपना हो गया टेराकोटा, टेराकोटा। मृण्मय शिल्प, मिट्टी के जो उत्पाद हैं, मिट्टी का जो शिल्प है वो यहाँ पर है, ठीक है। आर एस, एस से सवाई माधोपुर, और सवाई माधोपुर में क्या है अपना? सवाई माधोपुर में अपने टूरिज्म है। क्या है मित्र? सवाई माधोपुर में टूरिज्म है, ये भी ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है ये भी। सवाई माधोपुर में टूरिज्म है। सारी जगह तो ऐसे भर दी, धड़ा धड़ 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 धड़, कोई नहीं, यहाँ से उठा के यहाँ ले आते हैं। सवाई माधोपुर का टूरिज्म, सवाई माधोपुर में टूरिज्म, क्लियर। एस हो गया अपना, एस में एक कौन सा बच गया? सीकर। सीकर का ध्यान रखना। देखो अपने जोधपुर में भी हैंडीक्राफ्ट में फर्नीचर है, ध्यान रखना, लेकिन सीकर में भी फर्नीचर है। और सीकर में फर्नीचर कैसा वाला है? एंटीक वाला है। सीकर में फर्नीचर कैसा वाला है? एंटीक वाला है। सीकर के लिए जगह निकालो विकास जी, बिल्कुल निकालेंगे साहब। ये यहां से लेके मैं चले गया, नहीं नहीं नहीं, ये ठीक नहीं रहेगा, ये जगह तो बिल्कुल ठीक नहीं रहेगी।
ये हो गया अपना हनुमानगढ़ का ग्वारगम। और सीकर में एंटीक फर्नीचर, सीकर में एंटीक फर्नीचर, कौन सा कलर लूं, ये ले लेता हूं। <laughs> सीकर में फर्नीचर, और कैसा फर्नीचर? एंटीक होना चाहिए, जो पुराने टाइप के जो एंटीक आइटम होते हैं ना, तो एंटीक फर्नीचर कहाँ के? सीकर के। और जोधपुर में भी फर्नीचर हैं, लेकिन सामान्य फर्नीचर, हैंडीक्राफ्ट वाले। क्लियर है? एंटीक फर्नीचर सीकर। एस से और कौन सा हो गया? सिरोही। सिरोही का हस्क है, साइलम हस्क, ठीक है, साइलम हस्क, भूसा ये भी है ना, खाने के लिए काम आता है। पेट वेट जब गड़बड़ रहता है तो इसी को काम में लेते हैं। सिरोही के लिए दूसरा रंग ले लेते हैं। ये सिरोही आ गया, ठीक है। इसको वाइट में लिख दूं क्या मैं? वाइट में लिख देता हूं, ये थोड़ा क्लियर नहीं होगा नहीं तो। साइलियम हस्क, साइलम हस्क। बुलावा आ रहा है कि चलो सब होली क्लास, अब स्टार्ट कर दिया तो फिनिश करके ही मानेंगे। ये कौन सा हो गया? जाइलम हस्क हो गया। अच्छा, और कौन सा बच गया? आ, श्री गंगानगर। देखो हनुमानगढ़ में तो ग्वार गम है, ध्यान रखना, और श्री गंगानगर में गम पाउडर है। इसमें श्री गंगानगर में गम पाउडर है। हमें तो गम किसने दिया? श्री देवी ने दिया। श्री गंगानगर में गम पाउडर है। कौन सा है साहब गम पाउडर? कहाँ पर है? श्री गंगानगर। ये लो साहब, श्री गंगानगर में गम पाउडर है। और कौन कौन से बच गए? P Q R S T, T से टोंक। अरे बारे, टोंक के लिए जगह और कहाँ से निकलेगी? टोंक। और टोंक में क्या है? टोंक में भी मित्र सैंड स्टोन है, टोंक में भी सैंड स्टोन है, टोंक में भी सैंड स्टोन है। कोई नहीं, बनाएंगे साहब जगह। ये लो, टोंक में सैंड स्टोन है। टोंक में कौन सा हो गया मित्र? सैंड स्टोन है। क्या भाई साहब जबरदस्त तीर चल रहे हैं। टोंक में सैंड स्टोन है। टोंक में क्या है मित्र? सैंड स्टोन है। और हम बात करें टोंक के बाद एक बचा है अपने P Q R S T U, U से उदयपुर। और उदयपुर में कौन सा है? देखो उदयपुर में ग्रेनाइट मार्बल में आइवरी कार्विंग है। क्या? गिया पत्थर के अपन जो देखते हैं ना कई बार वो खिलौने वगैरह, तो इसमें कौन सी है? आइवरी कार्विंग है। Ivory carving Udaipur, ivory carving Udaipur. जगह यहां से यूं ले आऊं क्या? ठीक है, ये मैंने छोटा सा लिख दिया आइवरी, मैंने छोटा सा क्या लिख दिया? आइवरी। क्लियर? आपको भी ऐसा ही करना है। कैसे करना है? ये जो छोटी सी एक्सरसाइज है एक बार आपको कर लेनी है। या तो आप ए बी सी डी एक पेज पर एक साइड में लिखना और उसके आगे प्रोडक्ट लिखना, मतलब एक बार तो आप मेरे साथ ये एक्सरसाइज कर लो। इसका अभ्यास करने के लिए एक साइड तो आप अपने ये जिलों के नाम बोलते जाना और खुद लिखना। एक बार लिख लोगे ना तो ये संकट खत्म हो जाएगा। और इसमें से भी भैया एक क्वेश्चन आने की पूरी पूरी उम्मीद है। क्या? एक क्वेश्चन आने की मित्र पूरी पूरी उम्मीद है। अब देखो कुछ जो जिले हैं ना उनको एक बार देख लो जिसमें दूसरे प्रोडक्ट भी है, जिसमें मित्र दूसरे प्रोडक्ट भी हैं। आ, एक मिनट, पहला बी से ही चलते हैं अपन, भरतपुर से। बी से चलते हैं भरतपुर से। पहला भरतपुर में ही है, भरतपुर। भरतपुर में एक प्रोडक्ट तो अपना कौन सा था? हनी। पहला प्रोडक्ट क्या था? रिकॉल करा दूं आपको, शहद। और प्रोडक्ट टू अपन ने कौन सा ले रखा है भरतपुर में? एडिबल ऑयल। सरसों के मामले में तो आप जानते ही हैं भरतपुर नंबर वन है एडिबल ऑयल। दूसरा प्रोडक्ट क्या है? Edible oil. अपन को एक बार अभी इस पे ध्यान देना है। क्लियर? भरतपुर के बाद दौसा। हाँ, दौसा में आप कभी आ, आप कभी मथुरा वृंदावन जाएंगे जयपुर से, तो दौसा में जैसे ही एंटर होते हैं, दौसा के आगे आप देखेंगे कि दोनों तरफ आपको पत्थरों के बहुत बड़े सारे कार्विंग मिलेंगे, स्टोन के आर्टिकल्स मिलेंगे, कोई खंबे बने हुए हैं, कोई आपके कंगूरे बने हुए हैं, मूर्तियां बनी हुई पत्थर की। ठीक है, तो दौसा में जो सेटिंग सेकंड प्रोडक्ट है वो कौन सा फेमस है? स्टोन आर्टिकल का। कौन सा? स्टोन आर्टिकल का। और पहला कौन सा था? कारपेट। कारपेट। और दूसरा हमने कर दिया अब एक और स्टोन आर्टिकल। क्या कर दिया? स्टोन आर्टिकल कर दिया। क्लियर है? इसके बाद जयपुर। जयपुर में हमने एक क्या लिया था? जयपुर में हमने लिया था दोस्तों पॉटरी, ब्लू पॉटरी। जयपुर में कौन सा लिया था? Blue pottery. जयपुर में ब्लू पॉटरी, और ब्लू पॉटरी के साथ एक और है हम कहते हैं साहब यहाँ के ज्वेलरी बड़े फेमस हैं। क्या बड़े फेमस हैं? कौन से बड़े फेमस है? तो कौन से हो जाएगी? Jewellery and gems, gems and jewellery, gems and jewellery, gems and jewellery. और कहाँ पर है? जयपुर के अलावा झालावाड़। क्या? झालावाड़। झालावाड़ को देख लेते हैं। झालावाड़ से पहले जालोर आना चाहिए था ना। झालावाड़ कौन सा है मित्र? झालावाड़। झालावाड़ में क्या थे? संतरे थे ना, संतरे और सैंडस्टोन, संतरे और यहाँ पर भी सैंडस्टोन्स। अपने करौली में भी सैंडस्टोन है, यहाँ पर भी सैंडस्टोन है। क्लियर? जालोर का देख लेते हैं। जालोर में हमने क्या देखा था? स्पाइसेस। पहला प्रोडक्ट क्या था जालोर में? स्पाइसेस थे। जालोर में पहला प्रोडक्ट कौन सा था मित्र? स्पाइसेस। और स्पाइसेस के साथ जालोर की जूतियां बड़ी फेमस है, जिसको मोजड़ी मोजड़ी कहते हैं। तो मोजड़ी जूतियां भी यहाँ की सेकंड प्रोडक्ट हो गई अब, मोजड़ी जूती। जालोर हो गया, झालावाड़ हो गया, क्लियर। और कौन सा रह गया अपना? झुंझुनू। झुंझुनू में भी ध्यान रखना, झुंझुनू में हमने एक प्रोडक्ट तो लिया था सैंडस्टोन, और दूसरा कौन सा है वहां पे? Silica sand, silica and silica sand. Jhunjhunu spelling भैया एक बार देख लेना ना। ये हो गया अपना silica sand, silica and silica sand. Clear? Jhunjhunu silica and silica sand, ठीक है। और बाकी तो है ही सैंडस्टोन, और ये अपना हो गया सैंडस्टोन। छह जिले तो ये हो गए जिसमें दो हैं, ठीक है। इसके बाद एक अपना बचता है प्रतापगढ़, सातवां है प्रतापगढ़। और प्रतापगढ़ की एक कला है जो बड़ी फेमस है, हाँ बड़ी फेमस है, कौन सी? थेवा कला। कौन सी कला? थेवा कला। अब देखो प्रतापगढ़ का ये वाला बड़ा इंपॉर्टेंट है, गार्लिक वाला। और दूसरा प्रोडक्ट कौन सा हो गया इसका? थेवा आर्ट। कौन सा हो गया मित्र? थेवा आर्ट। तो ये जो है सात जिले, आप ध्यान रखना, सात जिलों में दो प्रोडक्ट दे रखे हैं, product first and then product two. चलिए यहीं पर इसको विराम देते हैं। होली के दिन एक छोटी सी प्रस्तुति थी भैया, इसको कर लेना पक्का, इसमें से एक ना एक प्रश्न आपके आ जाएगा। नमस्कार, धन्यवाद, राम राम।